बिहार में 16 जून से लॉकडाउन टू होगा CM नितीस कुमार ने 22 जून तक कुछ रियायते के साथ अनलॉक टू की घुसना की है नए नियमों के मुताविक अब सरकारी और गैर सरकारी ओपिस 50 परतिसत के साथ साम 5 वे तक खुलेगी दुकाने और परतिस्थान एक दीन के अंतराल पर साम 6 वे तक खुलने की इजाजत दी गई है वही रातरी करफ्यू के टाइम में बदलाव किया गया है अब नाइट करफ्यू रात 8 वे से लेकर 5 वे तक रहेगा पहले इसकी टाइमिंग साम 7 वे से लेकर 5 वे तक थी खाद बीज क्रिसी अंतर आवसक खाद सामगरी के दुकान हर दिन खुलेगी फल सबजिया के दुकान भी हर दिन साम 6 वे तक खुलने की इजाजत दी गई है यह बहुत बड़ी खबर अभी अपडेट अभी आपको बता रहे हैं वही स्वास्त परतिष्ठानों के अंतरगत अब चस्म की दुकाने भी हर दिन खुलेगी अभी यह पवंदिया सुल्ला से 22 जुन तक जारी रहेगी अब सिनेमा हॉल, सौंपिंग मॉल, स्टेडियम, जीम, पार्क, बिद्याले और कोलेज बंद रहेंगे सभी बिद्याले कोलेज, कोचिंग संस्थान, ट्रेनिंग, अन्य सैक्षिन संस्थान अभी भी बंद रहेंगे सरकारी बिद्याले कोलेज में किसी भी तरह का परिक्षा नहीं होगी साधी समरो अंतिम संस्कार स्राध में पाबंदिया जारी रहेगी सभी धार्मिक अस्थल समाजिक राजनितिक मन्रवन जन खेल कुद सैक्षनिक संस्क्रीती और धार्मिक समरो पर परतिबंदी जारी रहेगा वह सरजनिक अस्थलों पर किसी भी परकार की सरकारी और नीजी आयोजन पर रोक रहेगी सभी रेश्टुडेंट होटल धावे में खाने के समान के होम डिलिवरी टेक होम सुबधा सुबह नौवे से लेकर रातरी नौवे तक रहेगी आवासिये होटल में रूके गेस्ट के लिए इन रूम टाइमिंग की सुबधा रहेगी जरूरी सरकारी नीजी सेवाव ने इनको छूट जारी है जीला परशासन, पुलीस, सीविल, ड्रेफ सीन, बिर्धूत आपूर्ती, जला आपूर्ती, स्वक्षता, फायर बिग्रेट, स्वास्त, आवदा प्रवंधक, दूर संचार, डाक, विभाग से संबंधित कर्याले, बैंकिंग, बीमा, एबं एटियम से जूरे से वाए, क्रीसी, एबं इससे जूरे सभी चीजे और इलक्टोनिक मीडिया, इंटरनेट से वाए, पेट्रोल पंप, एलपीजी, पेट्रोलियम से संबंधित, खुद्रा, एबं भंडार, परतिष्ठान, नीजी, सुर्धाय से वाए, खुली रहेगी, अभी का बहुत बड़ी दूद, दुकाने, नाइट कर्फ्यू में सरक पर निकलने की छूट दी गई है, अभी का आपको बता रहे हैं, ख़बर सबसे पहले अभी आपको प्रकास्न लाइट पर देखने को मिलड़ा है, अभी तक चैनल पर नहीं है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले, तक के हरे खबर आपको नोटिफिकेशन के मातरम से मिलता रहे, तब तक के लिए इजादत रिजिये धन्यवाद,